नमस्कार दोस्तों S R S entertainment channel में आपका स्वागत है। आइए बात करते हैं लास्ट छः से सात मूवी के Box office collection के अपडेट को लेकर, उनके बजट को लेकर। ये मूवी हिट हुई है कि flop, ये जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं 2019 की blockbuster movie Uri the surgical strike. इस मूवी में vickky kaushal ने काम किया है और इस मूवी का जो बजट आका जा रहा है वो 42 करोड़ के आसपास आका जा रहा है। 11 जनवरी को रिलीज हुई इस मूवी ने पहले दिन 8.20 करोड़ का कलेक्शन किया था। तीन दिन में इसने 35.73 करोड़ का कलेक्शन किया था और फर्स्ट वीक का कलेक्शन था 70.94 करोड़ का। अभी तक के मिले अपडेट के हिसाब से इस मूवी ने 240 करोड़ का आंकड़ा टच कर लिया है और ये मूवी ब्लॉकबस्टर साबित हो चुकी है और कई जगहों पे अभी भी ये मूवी लगी हुई है। आइए बात करते हैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी की मूवी ठाकरे के बारे में। ठाकरे बाल ठाकरे के ऊपर है। इस मूवी में 30 करोड़ का बजट लगभग लगा हुआ है। 21 जनवरी को रिलीज़ हुई इस मूवी ने पहले दिन 2.75 करोड़ का कलेक्शन किया था और तीन दिन का वीकेंड 10.50 का है और इसका फर्स्ट वीक का कलेक्शन लगभग 15 करोड़ के आसपास है। और इस मूवी ने टोटल अभी तक के मिले अपडेट के हिसाब से 19 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। मराठी वर्जन में इसने 11 करोड़ के आसपास किया है और टोटल इस मूवी का जो कलेक्शन है वो 30 करोड़ के आसपास हो चुका है। तो आइए बात करते हैं kangna ranawat की मूवी की movie Manikarnika the queen of Jhansi. इस मूवी ने अभी तक के मिले अपडेट के हिसाब से 100 करोड़ के क्लब में एंट्री करने जा रही है। इसके पहले मैं बता दूं, इस मूवी का बजट लगभग 125 करोड़ के आसपास आका जा रहा है और ये 25 जनवरी को रिलीज़ हुई थी। पहले दिन इस मूवी ने 7.75 करोड़ का कलेक्शन किया था। तीन दिन का वीकेंड इसका 41.35 करोड़ का है और फर्स्ट वीक इसने 58.95 करोड़ का कलेक्शन किया था। अभी तक के मिले अपडेट के हिसाब से इस मूवी ने 92 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। चरण आदर्श के ट्वीट के थ्रू ये पता चला है। तो ये मूवी अगर हम बजट पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इस मूवी का flop इन इंडिया में flop है, ओवरसीज में सब मिला देंगे तो एज अ ग्रॉस ये अपना मतलब बजट क्रॉस कर लिया, लेकिन इन इंडिया Box office में ये flop हो चुकी है। आइए बात करते हैं एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा, anil kapoor, राजकुमार राव और सोनम कपूर की मूवी। इस मूवी का बजट लगभग 35 करोड़ के आसपास है। इसने पहले दिन 2.90 करोड़ का कलेक्शन किया था। दो फ-, एक फरवरी को रिलीज़ हुई इस मूवी का तीन दिन का वीकेंड 11.83 करोड़ था और इसका फर्स्ट वीक 17.19 करोड़ का था। अभी तक के मिले अपडेट के हिसाब से 20.28 करोड़ का कलेक्शन कर चुकी है और ये मूवी बॉक्स ऑफिस में flop हो चुकी है। आइए बात करते हैं रणबीर कपूर, ranveer singh की मूवी gully boy के बारे में। alia bhatt और रणबीर कपूर, ranveer singh ने बहुत ही बढ़िया काम किया है। 14 फरवरी को रिलीज हुई इस मूवी का बजट लगभग 75 करोड़ के आसपास है। इस मूवी ने पहले दिन 19.40 करोड़ का कलेक्शन किया था। तीन दिन का वीकेंड 72.45 करोड़ था और फर्स्ट वीक इसने 100 करोड़ कर लिया था। अभी तक के मिले अपडेट के हिसाब से इस मूवी ने 135 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। बजट पॉइंट ऑफ व्यू से ये मूवी सुपरहिट हो चुकी है और अभी भी कुछ जगहों पर ये मूवी लगी हुई है। आइए बात करते हैं total dhamaal के बारे में। ajay devgan, anil kapoor, ritesh deshmukh, अरशद वारसी, जावेद जाफरी, संजय मिश्रा, जॉनी लीवर की से बड़े-बड़े कलाकारों से भरपूर ये total dhamaal ने काफ़ी अच्छा धमाल मचा रखा है सिनेमा हॉल में, बॉक्स ऑफिस में। इस मूवी का बजट लगभग 105 करोड़ के आसपास है। 22 फरवरी को रिलीज हुई इस मूवी ने पहले दिन 16.5 करोड़ का कलेक्शन किया था और इस मूवी का तीन दिन का वीकेंड 62.40 करोड़ था। अभी तक के मिले अपडेट के हिसाब से इस मूवी ने 127 करोड़ का आंकड़ा टच कर लिया है और ये मूवी हिट की कैटेगरी में आ चुकी है। सबसे आइए बात करते हैं सुशांत सिंह राजपूत की मूवी sonchiriya के बारे में। sonchiriya में मनोज वाजपेयी भी काम कर रहे हैं और ये 1 मार्च को रिलीज हुई। इस मूवी ने पहले दिन 1.20 करोड़ का कलेक्शन किया था। 30 करोड़ के बजट में बनी इस मूवी का तीन दिन का वीकेंड 4.60 करोड़ है। अभी तक के मिले अपडेट के हिसाब से इस मूवी ने 5.80 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। देखते आने वाले समय में यह मूवी अपना आंकड़ा बजट टच कर पाता है कि नहीं। आइए बात करते हैं कार्तिक आर्यन और कृति सेनन की मूवी luka chuppi के बारे में। उत्कर्ष ने काफ़ी अच्छा काम किया है डायरेक्ट, डायरेक्शन के रूप में और इस मूवी ने पहले ही दिन 8.01 करोड़ का कलेक्शन किया था। 1 मार्च को रिलीज हुई इस मूवी का बजट लगभग 25 करोड़ के आसपास है और luka chuppi के पहले दिन का जो कलेक्शन था 8.01 करोड़ का था। इसका तीन दिन का वीकेंड 32.15 करोड़ आ चुका है और इस मूवी ने अभी तक के मिले अपडेट के हिसाब से 45.07 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। ये मूवी अपने बजट को क्रॉस कर चुकी है ऑलरेडी, तो ये मूवी हिट हो चुकी है।